आज हम आपके लिए लेके हैं बहुत जबरदस प्रोड़क्ट जो के बॉया का M1 DM माइक है डूल कॉलर माइक है वायर आप्शन के साथ है आपको पता है जैसे के माइक्स के अंदर वायर वाले माइक्स में आपको वायर बहुत लंबी चाहिए होती है तो बॉया जो है वो आपको बड़ी जबरदस लंबी लेंथी वायर देता है कि दूर से भी आप जो है लाइक इसको माइक को वायर देके रिकॉर्ड कर सकते हैं और दो माइक का मकसद यह होता है कि आप दो बंदों के अगर इंटरव्यू कर रहे हैं तो दोनों की voice quality आपको अगर clarity के साथ चाहिए तो आप at a time दोनों की voice quality एक ही camera में या एक ही mobile में आप record कर रहे होते हैं उसकी recordings में तो चले चलते हैं इसकी unboxing की तरफ और आपको दिखाते हैं कि इसकी unboxing में आपको क्या क्या इसके साथ मिल रहा है जैसा कि मुझे हर बार unboxing करते वक्त थोड़ा सा issue होता है क्योंकि nails जो है मेरे बड़े छोटे हैं तो वो सहीतना से चीज को खोल नहीं पाते box को तो यह है जी इसक user manual और यह इसका warranty card है जो के warranty यहां पे claimable नहीं होती चाइना की चाइना में आप क्लेम कर सकते है warranty को Chinese product है और यह इसका pouch है जिसके अंदर से हम निकाल रहे है रैगजीन pouch है इसका ठीक है manual हम side पे कर देते हैं और यह छोटी छोटी इसकी कुछ accessories हैं जिसमें इसके sell हैं और इस तो यह है इसका collar clip holder यह दो foam है इसके windshield यह इसका sell है इसके अंदर यह इसकी बड़ी वाली जो aux की तरह दूसरी जो होती है अगर आप इसको use करना चाहें audio mixer के साथ तो अदर भी आप use कर सकते हैं एक आपका collar clip यह है दूसरा collar clip आपका यह है दो collar clip हो गए दो आपके windshield हो गए एक आपका cell है जो कि आपके mic में लगना होता है तो cell भी हम खोल देते हैं क्योंकि हमने इसको आपको test करके भी दिखाना है इसके footage को यह हमने cell को open कर दिया ठीक है यह आपके दो mics है तो आप इसको basically use करना चाहें अपने smartphone के साथ तो उसके साथ भी use कर सकते है smartphone के लिए आप इसको नीचे को रखेंगे button को और अगर आप camera के साथ इसको use करना चाहें तो आप button उपर कर देंगे तो फिला हम अभी इसको off रखते हैं यहां से इसको open करते हैं और इसको cell को हम इसमें लगा लेते हैं plus minus देखके cell हमने इसमें लगा दिया और हमने वापिस इसको pack करके बं कर दिया ठीक है और अब हम इसकी wires को open करते हैं और अपने camera man को कहते हैं कि यार इसको जो है camera के साथ connect किया जाए ताके हम आपको इसकी quality जो है वो दिखा सकें तारे शारे इसकी जो है वो आपको मिल रही है खोलने के लिए आप इसको राम से खोलेंगे तसली से एक हम यहां से खोल दिया हमने इसको दूसरा हमने यहां से open कर दिया बोया का M1 DM माइक यह हमने यहां से उपन कर दिया इसको तो चलें जी इसको अब हम टेस्टिंग वाले मरहले में लेकर चलते हैं और यहां से हम अपने कैमरा मेंन को कहते हैं जनाब इसको आप लगा दें उदर कैमरे के साथ और आप देखिएगा कि यहां से यह आपका कैमरे पर आउन कर दिया है ठीक है ले जाएं जी इसको बैक पर ठीक है फोम जो है हम इसको पर एक माइक पर लगा लेते हैं दूसरा लगाने की जूरत नहीं है क्योंकि हमने माइक की क्वालिटी आपको टेस्स करानी है तो हमने वेंडशिल्ड इसके अबर लगा लिया ले जी ओके जी कैमरा माइक अटेच तो यह देखें यह इसकी वाइस कॉलिटी आपको मिल रही है बोया M1 DM की डूल कॉलर माइक की एक माइक यह है और एक यह बला माइक है और इस ताम हम एक माइक यूज़ कर रहे है बोया M1 DM और प्लेस करने के लिए superphotos.pk विज़ित कर सकते हैं online order कर सकते हैं whatsapp order कर सकते हैं और हमारी shop विज़ित कर सकते हैं YouTube चैनल को subscribe करना like करना, share करना न भूले Thank you, Allah आफे कर सकते हैं